हाई व्रीवन विल्कम बैक टू माई यूट्यूब चैनल आयम मुहमद सुल्तान यह आज की में टॉपिक है फोरियर सीरीज फोरियर सीरीज में इवन और और फंक्शन पर बेस्ट एक प्रॉब्लम एक्पेंड करूंगा मैं इसमें देखिए पहले इवन और और फंक्शन दे और अगर एक इवन है दुसरा भी इवन है यह टोटली इवन माना जाएगा और अगर डोनों ओर ए तो ये भी even माना जाएगा यहां पर एक concept रहता है अगर आया तो directly उसकी जीडो रहती अगर एवन अया तो further उसको solve करना और यहां पे Coss NpY की जो value लेना है अपने को वो minus 1 power n लेना है यह type के problems में odd even के problems में Coss NpY की value minus 1 power n consider करना रहता तो यहाँ पर एक problem है देखिए expand f of x equal to x cube as Fourier series in minus pi to plus pi यहाँ पर जो limit जियावा है odd है एक even है तो यह even odd का problem हो गया तो पहले अपने को 2L equals to आपल लिमित माइनस सुलवल लिमित कंसिडिर करना रहता अपल ली मिटपई ही माइनस लोगत मैंस फैसा टू पाई 해주 रूका अंसर पहे आगया यहां पे फोरियों की जागा पाई उसकरना है पर फ़ेजे में फोर्य को सीरीस का यो फॉर्मला व confrontation f of x equals to a not pi 2 plus submission of n equal to 1 to infinity a n cos n pi x l plus submission of n equal to 1 to infinity b n sin n pi x pi l यहाँ पर अब अपन जो काल्गरेट करें वहाँ पर n l की जगा पर पाई कंसिडर करना है तो पाई सब्सूट करें तो पाई पाई कटके सब्सक्राइब nah perfect to add s15 मिष्जण ऑन सब्सक्राइब एक मैसे आप नकिसमें जो एन और बीन अन्नोन है यहाँ पर A0 मालूम करने के लिए जो formula है वो है 1 by L minus pi to pi f of x dx तो L का answer अपने उपाई आया तो 1 by pi minus pi to plus pi f of x की value x cube है dx डिरेक्ट यह भी लिके जो चलता 1 by pi का term तो यहाँ पर x cube अगर consider करें पर टेबुल के साफ़ से तो odd है यह तो यहाँ पर A0 का answer directly zero हो जाता odd रहने से next यहाँ पर जो A0 है एन का formula रहता 1 by L minus pi to pi f of x cos nx dx तो L की जगा पाई लेने का है अपन जो starting में calculate करें थे यह अगर formula नहीं भी लिके आप तो direct यह लिख सकते हैं 1 by pi minus pi to pi f of x cos nx dx तो f of x की value यहाँ पर cos x cube है जो odd है cos nx भी even है तो odd और even दोनों का जो final answer रहेंगा और रहेंगा और रहेंगा और रहेंगा तो इसको भी solve नहीं करना है b n का answer भी a n का answer भी 0 रहेंगा a not cancer भी 0 है और a n का answer भी 0 है next third term b n finite करने के लिए formula है 1 by L minus pi to pi f of x sin nx dx एल का answer पाई आया था तो एल की जागा पाई लिख दो f of x x cube sin nx वो टेबल के साब से x cube odd है और sin xp odd है तो overall even आएंगा यह odd into odd even आता even आया तो further अपने को solve करना पड़ता तैसे last two terms odd आया थे तो आपन डिरेक्ली 0 लिखेते even आया तो next step solve करना पड़ता तो even आया तो चेंज करना है 0 से उसके बाद x cube sin nx dx को further solve करेंगे दिखिए तो टूबई पर वैसे constant लिख लो यहां पर concept क्या है यह first answer first step में सेम लिखना है इसको अंदर वाले को integrate करना है और fourier series का plus minus plus minus आते जाएंगा वैसा और next step से क्या करना है यह बाहर वाले को differentiate करना है और अंदर वाले को integrate करना है अभी वोले वैसा में आप पहले फर्स्ट कॉंस्ट लिख दो सेकेंड वाले को integrate करो integration of sin nx का formula है cos nx by n minus cos nx by n तो वह इसाब से minus cos nx by n आ गया फिर fourier series का minus बाहर वाले को differentiation d by dx of x power n nx n-1 के formula के साब से 3x square आता हो फिर अंदर वाले को integration minus cos nx by n cos nx का integration sin nx by n पहले से minus nx से minus आ गया हो और n पहले से n square और एक एड हो गया fourier series का फिर प्लस पिर बाहर वाले को फिर से differentiation 3yc रखते के x square को x power n से formula से फिर से differentiate करना है nx n-1 वह आता 2x तो ओर आता हो त्री टूजा 6x हो जाता फिर अंदर वाले को फिर difference integration तो यह हो जाता integration of sin nx है minus cos nx तो पहले से minus nx से minus of minus plus cos nx हो गया हो पहले से n square रहने से n add होके n cube हो गया फिर fourier series का minus differentiation of x d by dx of x बना आता 6 constant वैसी रहेंगा फिर इसको integration integration of cos nx क्या है sin nx है यहां पहले से n cube रहने से n power 4 आता हो और plus हो तो plus अब यह constant आने के बाद अपने को यहां पर stop कर देना परता आगे नहीं करना है जब तक constant है जब तक differentiate करते next step 2 by pi minus x cube cos nx by n होता हो फिर यह minus of minus plus 3x square sin nx by n square plus 6x cos nx by n cube minus 6 sin nx by n power 4 0 to pi अब यहां पर sin के terms consider ने करना है अपने को क्यों वह थो sign n5 का answer जो है न वह जीरो है cos npi का term consider करना है हाली sign का 0 है जम्ज़ों तो limit substitute कर हो हूं है हाली cost के terms में 2 by pi यह upper limit है यह minus lower limit है यहां पर minus x की जगह पर पहले pi cube cos npi limit जो है ना एक जगे पर substitute कर दें एन pi by n अपर limit हो गया यह plus lower limit इसमें फिर cost के terms में 6 into pi cos npi by n cube यह पूरे में अपर limit आगया यह term में फिर minus lower limit lower limit क्या है 0 है तो यह भी 0 cos यह जो x है ना multiply मेरेने से यह भी 0 हो गया यह भी 0 multiply मेरेने से 0 हो जाता तो 0 plus 0 हो गया यह lower limit 0 हो गया पूरा अब फर्दर इसको consider करो cos npi की value स्टार्टिंग बिला था में माइनस 1 पावर n रहता हूं हो इसाफ से 2 by pi minus pi cube cos npi minus 1 power n plus 6 pi cos npi फिर से minus 1 power n minus 1 अलग लिखके power n अलग लिखना दिए यहां पे यह plus हैने से इसको पहले लिख लिया मैं और फेजी को बात में लिखा और रेंज कर लिखके लिखा और इसमें पाई इसमें से फाइग गट जया था यह फेजिया फिर पाई पाई कटके शिक्स drop A0 ANBN values in equation A जो this starting in 1st resume करे मैं करेतेया है ये उसमें 150 कजिए क्या है फives xx equal to Pcos and next plus B portion Allаль Blue फमिलाओं अपने करें ihmरे अपने करें Пол नोष ये झालों एंब teo लिख दिया में Assumption of n equal to 22 अंपने की इतना बड़ा आया पिछे लिखा था मैं 2 parameters 6 minus 1 to power N by N3 minus pi square minus 1 power N by N bracket close sin N this sin N X by BN is an result so that the answer is the final F of x equal to X3